नमस्कार आप देखरें न्यूज जेदीन राजस्तान आपके साथ मैं हूँ आसिफ खान करोली जिले में तोड़ा भीम उपखंड के भोपुर गाव लाला राम का पुरा में बने एनिकट में तीन यूवक गंभीर नदी के तेज बहाव में बैगे तीनों यूवक बैते बैत के बीच नदी में पहुच गए जहां यूवकों ने बबूल के पेड को पकड़ लिया और जैसे तैसे अपनी जान बचाई वहिस दौरान एक यूवक कोशिश करके नदी से बहार निकलाया जबकि दो यूवक अभी भी नदी के बीच बबूल के पेड को पकड़ कर बैठे हैं सूचना पर SDRF की टीम मौके पर पहुची है और ये टीम यूवकों को नदी से बहार निकालने की कोशिश कर रही है रविवार को हुई तेज बरसात के कारण ब्यावर खास मार्ग स्थित चावनी नदी पुलिया में पानी का तेज बहाव आ गया तेज बहाव के दौरान पुलिया से गुजर रही स्कूटी सवार महिला असंतुलित होकर महिला गेहरे पानी में चली गे हालन की इस तौरान महिला ने नदी में स्थित एक चाड़ी को पकड़ लिया उदर नदी में महिला के गिल जाने की जानकारी मिलते ही आसपास के लोग मौके पर पहुँचे और नदी में रसी फैंक कर उसे सुरक्षित रूप से बाहार निकाला जिसके बाद लोगों ने राहत की सांस ले प्रदेश में मांसून सीजन के दोरान स्थिर्फ लोगों के लिए देवदूत साबित हो रही है स्थिर्फ के कमांडेंट राजेंदर सिंग से सोधिया ने नियूज 18 से खास बाचीत में बताया कि 25 जून को 51 टीमों को 28 जिलों में रवाना किया गया इन में 550 से ज्यादा उच प्रशिक्षित जवानों को शामिल किया गया जवानों ने 10 अगस तक 45 दिनों में करीब 90 रेस्क्य ओपरेशन किये जिस पे स्थिर्फ जवानों ने 272 जिंदिगीयों को बचाया कमांडेंट राजेंदर सिंग सिसोधिया ने बताया कि मौनसून के दोरान दामिनी और सचेत मॉबाइल एप की मदद से आव आदमी मौसम के हाल जान सकता है दोनों ही एप को मॉबाइल में डाउनलोड किया जा सकता है जिनमें की जन्हानी हुई है उनका जब हम विश्लिसन करते हैं तो उसमें मुख्य कारण जो सामने आ रहा है वो यही है कि लोग किसी ऐसे इस्तान पर पिक्निक मनाने गए और पिक्निक मनाने तक तो ठीक है लेकिन जैसे ही वो रील बनाने और रील बनाने के दोरान खत्रों से खेलते हुए एसे स्तानों पर जाकर वीडियो συूटिंग करने कोसिश करने है या मिल बनाने कोसिश करने है कि वहाँ पर ज़नक पाऊँ फिसल गया यह पदा दिकारियों के मताबग परीवन विभाग उनके समस्याओं का कोई समधान नहीं कर रहा, कई बार वो परीवन विभाग के उचा दिकारियों से इस बारे में मिल चुके हैं लेकिन उनकी 24 सुत्री मांगों पर कोई कारवाई नहीं की गई, Association ने कहा कि अब भी उनकी मांगों पर विचार नहीं होता है तो वो चक्का जाम करने को मजबूर होंगे तो हमने ये निश्चित किया पूरे राजस्तान के 30,000 बस ओपरेटर 27 तारिक से एक दिन की हर्ताल करेंगे और यदि पूरी मांगे नहीं मानी तो हम अनिश्चित काली नर्ताल पे चले जाएंगे बॉर्डर सेक्योर्टी फोर्स ने पाकिस्तानी गुस्पेठिय को पकड़ा है बार्मेर्ट से लगती भारती सीमा में तारबंदी पारकर गुस्पेठिया बॉर्डर से 15 किलोमेटर अंदर सेड़वा के जड़पा गावं तक पहुँच गया ग्रामिनों के सूचना पर बीएसेफ और पॉलिस की टीम ने सेंउत कारवाई की पाकिस्तानी यूवक के पास से एक डायरी और मॉबाईल भी बरामत किया गया बीएसेफ की टीम गुस्पेठिय से पूस्टाच कर रही है बॉर्डर पर गश्ट को भी बढ़ा दिया गया है खैतर जिले के तिजारा से विधायक बाबा बालकनात रात आठ बजे तिजारा अस्पताल पहुंचे जहां उन्होंने अस्पताल का ड्यूटी रजिस्टर चेक कर विवस्थाओं का जाईजा लिया इस दोरान उन्होंने भर्ती मरीजों के परीजनों से अस्पताल में मिल रही सुविदाओं के बारे में जानकारी ली, ड्यूटी से डॉक्टर के गैर हासी रहने पर उन्होंने नाराज की जताई उन्होंने तुरंत इस मामले में मुख्य चकित्सा अधिकारी को संग्याल लेने का निर्देश दिया है में करेंगे और आज जो हमारे पक्ष में हैं वो हमारे मतदान मदाता बने इसका प्रियास करेंगे जो मदाता बनेगा उसको कारेकरता बनाने का भी प्रियास करेंगे ये कहना है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष मदन राठोड का उन्होंने जोदपूर में न्यूज र करेंगे सर्थ सबस्राइब तो आपको बलाई क्या चुनोति नाम की कोई चीज नहीं है संगटी तरह करके मुकाबला करने के इस्तिति में हैं हमारे हर क्षेतर में कारे करता है अब वो सब कारे करता अन वरिष्टों का अनुभाव का लाब ले करके जो seniors हैं हमारे उनकी जो अनुभव है आज तेके उनको साथ में लेकर के और कारेकरता बजट को लेकर राजस्तान और केंदर सिर्कार के बजट को लेकर जनता की बीच में जाएगा तो हम सफल होंगे कोई चुनोती हमारे सामने नहीं है जिमें सवाल को बड़ता हूं सर्परत भापक तरी नहांदreu मोधी हमेसा कुछ नहोंचार करते है ऌbn संगठन में क्या नवाचार करेंगे हमारे प्रतेक कारेकरता का उप्योग होना चाहिए, हम उप्योग में लेंगे, प्रतेक कारेकरता का, और नवाचार यदि समझें तो हमारे विरोधि को भी हम अपने पक्स में करेंगे, आज जो हमारे विरोधि है, कल वो हमारे पक्स में आये, इस परकार का प्रयास हम करेंग विरोधी हो सकता है राजनितिक विरोधी है लोग तंत्र में मैं कॉंग्रेस के लोगों को भी कहना चाहूंगा कि राष्ट्रिय चरित्र पैदा करो यह मस्ट है राष्ट्रिय चरित्र जरूरी है और मैं एक बात और बताना चाहूंगा हमारी पूजा पदती कोई भी हो हमको क कोई दिक्कत नहीं है कोई मंदिर में जाए को जाये को आपका वान्टिअ न भी जाये हैं अध्य की नहीं क्यों नियुक्त कई विर्थृ होरे मर्ला करें आपने दूधाफ राश्टि यह एंचे जता मेंचैन चाहिए और यह सभी राजनितिक पार्टियों में चलाते हैं ना सुनाबी कम पूर्ती होते है तो सब्सक्राइब के चल रहे हो पर चल रहा है हमारा वान स्टेट, वन इलेक्षन उस दिसरा में अमरी सरकार प्रयास कर रही है काम कर रही है दहते क्या होता है कैमरामेन समिर खान के साथ चंदुशेकर वियास न्यूज एटिन रास्ता जोदपूर जैपूर में श्रीकर्ष्ण जन्माश्मी के आउसर पर श्वेर के आराब थे शीगोविन देव जी के मंदिर में सुरक्षा के कड़े प्रबंद किये गए हैं मंदिर में एक दिन पहले ही सुरक्षा व्यवस्ता और पार्किंग व्यवस्ता का जाइजा लेने के लिए नौथ जिले के तमाम पुलिस अफसर जुट गए वहीं हवा महल विधायक बाल मुकंदाचारे भी मंदिर पहुंचे न्यूज 18 से खास बाचित में DCP North, राशी डोगरा, डूडी और एडिशनल DCP रानुश हर्मा ने बताया कि पिछली बार से ज्यादा सुरक्षा व्यवस्ता में पुलिस के जवान लगाए गए हैं पुलिस कंट्रोल रूम में 100 से ज्यादा CCTV के लिए बदमाशों के निगरानी भी होगी, करीब 2 लाग से ज्यादा शधालों के आने की संभावना को देखते वे पार्किंग और दर्शनों की विशेश व्यवस्ता की गई है, शधालों को कोई दिक्कत ना हो, इसके लिए 400 से ज्यादा स्वेम सेवक लगाए गए है चेक करना है कि किस तरह की सुरक्षा व्यवस्ता यहाँ पर की जड़ी हमारे साथ मौजूद है, DCP, राशी जी, मैडम, सुरक्षा की क्या का तयारिया इस बार की गई है मंदिर में, देखिए पूर्व की तरह तकरीबन हजार का जापता तो मंदिर परिसर के अंदर के जाया गया है, पूरी सुरक्षा द्रिष्टी से देखते हुए, कैमरे लगाये गए हैं, जिसमें फेशल रिकाग्निशन सिस्टम है, जो पूरे सीसी टी एनेस में जितने भी अपराधी चलानशुदा है, उन से अगर वो उस तरह के अपराधी यहाँ अपरात करने आते हैं भीड़ मार के इलाके में कल पर्व के समय, तो उनके पैचान की जाएगी और पैचान करके उन पर कारवाई की जाएगी में ट्राफिक को लिए क्या रहने वाला है यहां को ट्राफिक के लिए पार्किंग की व्यवस्ता अलग-अलग जगे कर रखी है, इदर से आने वालों के लिए चौगान स्टेडियम है, और इदर पॉंडरिक पार्क के पास से जो इदर से आएंगे, आगे यहां पे रामनि में आई जाएगा, तो सभी जगे इसकी व्यवस्ता की हुई, तो सुरक्षा के क्या उपाई इस बारे आपर किये गए हैं हमने काफी तो अभी हमने जो फेस्टेक्शन का सॉफ्टवेर लगाया था तो जितने भी चोर, उचक्य, जेब कत्रे, फिर भी हम महिलाओं से उनको identify कर सकें, उसके अलावा जो हमने इस बार बैरिकेडिंग इस तरह से रखी है, कि काफी smooth flow रहे, चोटी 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 पैसेजस कई सारे बनाएं ताकि एक लाइन में लोग चलते रहें और धक्कामों की किसी प्रकार की नहीं हो, फोर्स भी इस जादा डबल लगाई है क्योंकि वीकेंड था, तो सुरक्षा की विवस्ताम ने टेक्निक टेक्निकल आस्पेक्ट्स को भी इस बार शामिल किया है, और जो हमारा human intelligence का पार्ट है, वो तो रखाई है, प्रदेश की राजधानी जैपूर काहना के जन पर उनके स्वागत के ल में एक दिन पहले ही गोविन देव जी के दर्शनों के लिए शंधालों की लंबी कतार लग गई, मंदिर परिसर में भगवा पता का और भधाई हो के बैनर हर जगे लगाएगे, इस बीच न्यूज एटिन राजस्तान की टीम ने भगवान श्री राधा गोविन देव मंद लेकिन उसके एक तिन पहले बगवान श्री राधा को विचे महाराज गुलाबिरं की पोशाग बने दर आरे और यहीं पर भगवान श्री राधा को विचे का दर्बार सचका तयार है यहां पर बढ़ाई असंदेश यहां पर बैनर पोस्टर यहां पर लगाएगे और यहा अना उस साथ पर भगवान श्री कِ दर्बार में वक्त आराम की लिचे के अरबन को यहां पर यहां पर घिए और यहां पर कहते हैं। कर देश की राज़दानी दिल्ले में से तक्षरधाम मंदिर की खुबसूरती देखते ही बनती है लेकिन आज आपको हम राजस्थान के अक्षरधाम से रूबरू करवाते हैं बात मिवार के प्रसित सावलिया सेथ मंदिर की जहां हर साल लाखों लोग अपनी मनुकामना लेक होते हैं इस स्पेशल रिपोर्ट में देखिए सावलिया सेथ को सेटों का सेट कहा जाता है वैपार जगत में उनकी ख्याती इतनी है कि लोग अपने वैपार को बढ़ाने के लिए सावलिया सेथ को अपना बिजनस पार्टनर बनाते हैं सावलिया सेथ के दर्शन के लिए देश के कोने कोने से लाखो श्यधालू दर्शनों के लिए पहुँचते हैं जो अपनी मनुकामना पूर्ण होने पर सेथ को अपनी इच्छा नुसार चड़ावा चड़ाते हैं मंदिर मंदल द्वारा यहां देव जूरनी एक अदशी पर तीन दिवसीय मेले के आयजन के साथ ही किष्ण जनवाश्टनी सहित विभिन तिहारों पर मंदिर की रंग बिरंगी लाइट से विशेश सजावट की जाती है जिसकी खुबसूरती देखते ही बनती है पूरे दिन भक्तगनों की जो है यहां आवक रहेगी और रात के टाइम पर जो रात को बारा बज़े जो एक तरह से जन्म के रूप में मनाया जाता है उत्साय के रूप में तो वो भी एक उत्सव के रूप में यहां मनाया जाता है इस बार भी शीक कृष्ण जर्माष्टमी पर मंदिर मंडल समीती ने खास तरह की सजावट का इंतजाम किया है महीं शद्धालू के मनोरंजन के लिए भजन संध्या का भी आयजन किया जाएगा सावलिया जी की मूर्ति का नित नया शंगार आकर्शन का केंद्र रहता है महीं कष्ण जर्माष्टमी के आफसर पर भी विशेश शंगार किया जाएगा न्यूज 18 के लिए चिताओडगर से पियूश मूंदुडा की रिपोर्ट सेम ने जर्माष्टमी की प्रदेश को बढ़ाई खर्यालो राजस्तान के सफलता की कामना की प्रदेश में हो रही बारिश पर बोले सेम कहा प्रदेश को खुशाली मिले सेम जैपूर के लिए रवाना हो गए और कल कृष्णी जर्माष्टमी है कृष्णी जर्माष्टमी की आपको हर दिख बहुत-बहुत सुबकामना बदाई बगवान बंसी वाले आप सभी पर महरवानी बनाए है और जिस तरह से जोदपुर में और राजस्तान में बारिश हो रही है हर्याला राजस्तान रहे किसान हमारा समरद रहे कृष्णी जर्माष्टमी की आपके माध्यम से राजस्तान की सभी जनको बहुत-बहुत डेर सारी सुबकामना है राजस्तान हाई कोट की स्थापना के प्रेटिनम जूबлी समापन समारों में पी-म ररेंद्र मोदी शामिल हुए उन्होंने हाई कोट संग्रहाले का वर्चुल उद्खाटन किया इस मौके पर उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि न्याय हमेशा सरल और सपश्ट होता है कई बार प्रक्रियाएं उसे मुश्किल बना देती हैं वहीं मुख्य मंत्री भजनलार शर्मा ने कहा कि राजस्तान हाई कोट का नाम गर्व से लिया जाता है दर्षटीर भजनलार शर्मा ने कहा ने कहा नाम गर्व से लिए living मुश्किल गर्व मुश्किल वाजस्तान हाई कोट के साफनां में लाटिनम जुबली समापन समरों में शामिल हुए इस दौरां भी एम मोजी ने राजस्तान हाई कोट खाता दनी किया कारक्र में उनके साथ राचिपाल अरिभाउ भागरे सुप्रीम कोड के मुख्यन आधिश डॉक्टर धनाजय यश्वन्त चंद्रचूद प्रियम बजल्लाल शर्मा भी मौजूद रहे बियम मोदी ने हाई कोड के स्थापड़ा के फ्रेडिनर भी समावर समारों को संबोधित भी गिया राज़तान हाई कोड के 75 वर्ष ऐसे समय में हुए हैं जब हमारा संबिधान भी 75 वर्ष पूरे करने जा रहा है इसलिए ये अनेक महान लोगों की नियायन निष्ठा और योगदानों को सेलिब्रेट करने का उत्सव भी है इससे पहले मच पर प्यम मोदी का भब इस्वादत किया गया दियम ने भूलो का गुलकस्ता देकर बियम मोदी का अभिनंदन किया तो वही मुक्षि मंत्री विजनलाल शर्मा ने भी कारक्रप को संबोजित किया और देश में अब राग को खत्म करने की बात करती है यह सर्ची प्रदान मंत्री जी ने तुरित कानून विवस्था सुनिशित करने के लिए बरसों पुराने कानूनों को खत्म करके करने ने कानूनों से प्रिकरिया को आसान बनाने और नियमों के सरली करंचे से काम किये हैं प्रदान मंत्री के दौरे को देखते हुए शहर में जोत्पूर बिंच के अलावा आजबास के जिलों से पुरिस का जाफ़ता भी मंगवाया गया था आपको बता दें विशले दस महिने में ये बियमोधी का दूसरा दौरा है इससे पहले प्रदान मंत्री नरींद रमोदी 5 अक्टूबर 2023 को जोत्पूर दौरे पर आये थी इस दौरान उन्होंने जोत्पूर में उन्सट सो करोब रुपई की परियोजनाओं का लोकारपन और शिला नियास किया एक सितंबर से बीजेपी एक बार फिर से सदस्यता अभ्यान चलाने जा रही है लेकिन उससे पहले बीजेपी ने प्रदेश स्तरी कारिशाला का आयोजन किया इस बार कारिशाला कायजुन जोदपूर में किया गया जिसमें C.M. भजलाल शर्मा, प्रदेश अध्यक्ष, मदनराठोर समेट कई दिगज मौजूद रहे जोदपूर में बीजेपी की सदिसिता अभियान कारिशाला कारिशाला में C.M. भजलाल ने की शिरकत कॉंग्रेस पर C.M. भजलाल शर्मा ने साधा निशाना बीजेपी ने एक सितंबर से शुरू होने जा रहे सदिसिता अभियान के तहट प्रदेश में एक करोड और हर बूत पार 200 सद से बनाने का लक्षे रखा है इसी कड़ी में अलग-अलग जिलों में बीजेपी सदिसिता अभियान कारिशाला का आयोजन कर रही है जोदपुर में आयोजित सदिसिता अभियान कारिशाला में सिया मजलाल शर्मा, प्रदेश रध्यक्ष भाश्पा, प्रदेश रध्यक्ष मदन राथोड और प्रदेश उपाध्यक्ष मुकेश दाधीच मौजूद रहे कारिशाला को संबोधित करते हुए सिया मजलाल ने एक तरफ जोदपुर के विकास की बात की वही दूसरी तरफ कारिकर्टाओं से जादा से जादा सदस्यों को बीजेपी से जोड़ने का आहवान किया की तरह से जिस निश्जा के साथ हम काम करते हैं हम देखा है कि आज करो राजिस्थान की जनता हमारी है हम उसका प्रतिन दुद्द कर रहे हैं इसलिए हम समान भाव रखते हुए हम पुरे राजिस्थान के अंदर प्रिकास करेंगे एसन मेजिकल कॉलेज में आयोजिन कारिकरम का अगाज सियम ने दीफ प्रजुलित करके किया प्रदेश में उप्चिराओं से पहले कारिकरताओं में जोश भरने के मकसद से कारिशाला का आयोजिन किया जा रहा है एक से पचीज सितंबर तक पहला चरण होगा पहले चरण के पूरा होने के बाद समिक्षा की जाएगी जोधपुर में कारिश्वाला के दोराज सियम ने कॉंग्रेस को बचवारे के लिए जिम्मेदाद छेराया यह बोई कामरेस है जिनने एक जेस के वटबा रख लिए था और यह बोई कामरेस है पचेटर के अंदर इनोंने आपकार लगाया थी इन्होंने पितनी बार 획ोंते दिरिया किया चिर्फ इनको राज चाहिए राज के अलाव ए रहेज़ी जिक्ते इन्होंने जिद्ध तुष्टी करणा के आधारं तायजमिती किय है इन्होंने बाई युदा कि लाजमिती की है प्रदेश में जह सीटों पर होने जा रहा है उपचुनाव के मद्दे नजर कारिकरताओं में जोश भरने और उन्हें एक जोट करने के लिए कारिशाला का आयूजन किया जो रहा है पाटी से सदस्यों को जोडने के लिए पाच-पाच सदस्यों की टीम भी बना दी गई है गौर्दलाबे की एक सितंबर से शुरू होने वाले सदस्यता अभियान का आगाज प्रधान मतरी नरेंद्र मोदी, राश्टिय अध्यक्ष जेपी नज्जा, केंद्रिय ग्र्या मतरिया मिश्शा समेथ पाची के वरिष्ट नेता सदस्य बन कर करेंगी प्यूर रिपोर्ट, न्यूज एटीज, राजस्थान चलदाए विभाग की स्थापना के बाद पहली बार बड़े बदलाव की तैयारी होने जा रही है विभाग द्वारा अब पूरे महक्मे की केडर व्यवस्ता का फिर से गठन हो रहा है विभाग के विस्तार के साथ ही नए पदों का स्रिजिन किया जा रहा है केडर रिस्ट्रक्चिन के नए मॉडल में पहली बार सचिवाले में भी मुख्या अभिंतास्तर के अधिकारी को प्रशास्तिक पत की सिम्मेदारी दी जाएगी राजिस्थान में नए जिलों के गठन के बार प्रशास्तिक समिकरण बदल चुके हैं ऐसी में अब नए प्रशास्तिक समिकरणों के हिसाब से नए जिलों में नए सीरे से पेजल आपूर्ती व्यवस्था सुनिश्चित की जा रही है जिसके चलते जल्दाई विभाग अब पूरे महकमे की केडर रिस्ट्रक्चरिंग में लगा हुआ है विद्ध विभाग से मिली मंदूरी के बाद जल्दाई विभाग में तीन नए मुख्य अभियंताओं के पद स्रिजित किये जा रहे है गैडर रिस्ट्रक्चरिंग के नए मॉडल में पहली बार अब सचीवाले में भी मुख्य अभियंता इस्तर के अधिकारी को प्रशासनिक पद की जिम्यदारी दी जाएगी मुख्य अभियंता एवं अतिरिक्त सचीव के नाम से नया पद स्रिजित किया गया है वहीं उद्यपूर संभाग के परियोजनाओं के लिए नया मुख्य अभियंता का पद स्रिजित किया गया है वित्व विभाग की मंजूरी के बाद जल्दाए विभाग में अब आठ मुख्य अभियंताओं की जगह को ले 11 मुख्य अभियंताओं के पद कर दिये गए है दिपीसी की जो चीज है दिपीसी के लिए क्योंकि नये जीले जो बनेते हैं उनमें भी इन्होंने पोस्टे करियेट कर दी थी कई जिलेज़ जिनके अंदर या तो उनको बढ़ाएंगे या कहीने गटेंगे बढ़ाने का मलंग हुसका सेतर अधिकार बढ़ेगा या कहीन न कहीं उसको कम करने है उसके अमसा के लिए हमारे मंत्रिम कमेटी सरकार जल्दाय विभाग के कैडर रिस्ट्रक्चरिंग विवस्था में इंजिनियर्स के साथ-साथ आन्य पदों की संख्या में बढ़ोत्री कर रही है अब अतिरिक्त मुख्य अभ्यंता के बदों को 39 से बढ़ा कर 49 कर दिया गया है वहीं अधिक्षन अभ्यंताओं के बद 85 से बढ़ा कर 130 किये गए है वहीं अधिशासी अभ्यंताओं की संख्या को 472 से बढ़ा कर 490 किया गया है कनिष्ठ अभियंताओं के पदों में 57 सीटों की बढ़ोतरी कर दी गई है नए कैडर री स्ट्रक्चर के अनुसार अब संभाग पाली, वासवाड़ा, सीकर, जुन्जुनू, सवाई माधोपूर, जालावाड, श्री गंगानगर, जैसल मेर मेर में भी अतिरिक्त मुख्य अभियंता अधिकारियों की नियुक्ति की जाएगे आज जैपूर उस्टे दस गुना बढ़ गया, तो हमें उस्टे दस गुना पद्दू की आवसकता पड़ती है, तो मैंने मेरे विवाग अधिकारियों से सबको बोला है कि आप इसकी केलकुलेशन करो, क्योंकि अगर इसका में टाइम पर नहीं करेंगे, टाइम पर उसका ओन डाइम नहीं करेंगे, टाइम पर हम पानी नहीं खोलेंगे, वाल खोने वाले नहीं रहेंगे, तो कही नहीं करेंगे, यह सिस्टम कोलेप्स होगा, इसके लिए हमने जितने पद्द चाई 10,000 और 15,000 उनके हमें समिक्चार के भोछ जल्दी बढ़ती करेंगे, बढ़ती प्रफान में हर घर नल से योजना के तहट इस साल के अंत तक करीब एक करोड दस लाग घरों को फेजल कनेक्शन से जोड़ना है